मेरी तीनो गर्फ्रेंड को लगता है कि मेरा चक्कर कहीं और चल रहा है आद होती है यार सक करने की परहोसा ही निंग है अनसान पर कती चाहे कितने ही बड़े आदमी बन जाओ ससुराल में तो पहचान बीवी के नाम से ही होगी ये हमारी बेटी के वो है मैं करूँ क्या याद ये वीडियो इसपेसिली मेरे प्यारे दोस्तों के लिए है दोस्तों मन तो करता है कूट कूट के लाल कर दू तुमें किस काम के तुम अगर मुझे एक दो बार हाई भी ना बोल सकते तो जरूरत ये नहीं किसी को ये बताने की कि मैं तीन दिन से नहाया नहीं हूँ अगर आपका हाथ पकड़कर चलने वाला कोई नहीं है तो परेशान नहों आप अपने हाथ जेम में रखकर भी चल सकते हो बिलकुल ऐसे बढ़िया सेलफी के चक्कर में मैंने दो फोन बदल लिए जब तीसरा बदला तो समझ आया समस्या कैमरी की नहीं थी मेरे बेस्ट फ्रेंड इतने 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 अच्छे हैं कि साले कभी भी कोल नहीं करते दिल ने कहा फ्रेंड को मेसिज कर फोन उठाया और सोचा रहने दे दिल तो पागल है फिर सोचा दिल पागल है तो क्या हुआ फ्रेंड कौन्छे नॉर्मल है के हर किसी को तुझ जैसा पागल दोस्त नहीं मिलता पता नहीं मेरी किस्मत कैसी है आपको पता है कुछ लड़के ऐसे भी होते हैं जिनसे लड़किया थोड़ी सी बात क्या कर ले सिधे वोट्स अप नंबर ही मांगने लग जाते हैं साले बिखारी यार भाई यार दोस्तों में कुछ बोल दे खेर छोड़ो उसमें भी तो दिमाग है बेबी तुम मुझे कभी सप्राइज क्यों नहीं देती हो येलो मेरा नया बॉइफ्रेंड ये लड़किया अपनी वेस्ट फ्रेंड की पता नहीं पप्पी कैसे ले लेती है मुझे तो देखके घिनाती है दोस्तों क्या आपको पता है कि पहले मेक अप नहीं होता था इसी लिए ब्रेक अप नहीं होता था कल उसका हैपी बड़े था और वो स्कूल में टोफियां लेके आई थी और उसने मुझे सिर्फ एक ही टोफि दी